हेलो दोस्तों, आज का अपना टॉपिक है व्यक्तित्व। शिक्षा मनोविज्ञान में व्यक्तित्व से हर एग्जाम, चाहे वो रीट की एग्ज़ाम हो स्पेशली, चाहे 2nd Grade की एग्ज़ाम हो, चाहे 1st Grade की एग्ज़ाम हो, हर एग्ज़ाम में व्यक्तित्व से तीन चार क्वेश्चन आते हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। इस वीडियो में मैं आपको सभी लेटेस्ट एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चनों के साथ साथ व्यक्तित्व से रिलेटेड सभी परिभाषाएं, साथ में व्यक्तित्व के जो प्रकार हैं, उसकी संरचना है और व्यक्तित्व से रिलेटेड जितने भी सिद्धांत है दोस्तों, सभी लेटेस्ट अपडेट के साथ मैं बता रहा हूँ। और जितने भी व्यक्तित्व के मापन की जितनी भी विधियाँ हैं, सभी पॉइंट्स आपको इस वीडियो में हाईलाइट किए हुए मिलेंगे। साथ में इस एक वीडियो से आपका व्यक्तित्व पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में आपको अलग से कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, अपना कुछ कीमती समय निकालकर आप कुछ ही समय में आप अपना टॉपिक व्यक्तित्व का कंप्लीट कर सकते हो और एग्जाम के लिए तीन चार क्वेश्चन आप तैयार कर सकते हो। क्योंकि दोस्तों मैं आपको सभी हाईलाइट पॉइंट्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। आप देख सकते हो दोस्तों, सभी जो महत्वपूर्ण बातें हैं ना, उन सबको मैंने अंडरलाइन कर रखा है और साथ में अलग से भी नोट करके लिखवाया हुआ है। तो आपको मैं सभी बातें इस वीडियो में बताऊंगा, तो बिना स्किप किए अंत तक बने रहे। साथ में अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलो दोस्तों, अब अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले बात करते हैं व्यक्तित्व क्या है उसके बारे में दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ से भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है, तो आपको ध्यान दे के यहाँ से देखना है। सबसे पहले अपन यहाँ से स्टार्ट करते हैं। प्रारंभ में व्यक्तित्व का अर्थ बाहरी वेशभूषा तथा दिखावा के आधार पर लिया जाता था, परंतु धीरे-धीरे इस अर्थ को अस्वीकार कर दिया गया। आज व्यक्तित्व व्यक्ति के आंतरिक और बाहरी दोनों प्रकार के गुणों का योग है। जी हाँ दोस्तों, आपको ये पॉइंट महत्वपूर्ण पॉइंट है, आपको ध्यान रखना है कि जो व्यक्तित्व होता है वो व्यक्ति के आंतरिक और बाहरी दोनों प्रकार के गुणों का योग होता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में आगे देखो कि व्यक्तित्व द्वारा व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक और सामाजिक तीनों प्रकार के दोस्तों, शारीरिक, मानसिक और सामाजिक इत्यादि गुणों का परिचय प्राप्त होता है। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखो, बालकों के समायोजन में, बालकों के समायोजन में व्यक्तित्व की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, यानी कि व्यक्तित्व समायोजन में सहायक होता है। साथ में दोस्तों व्यक्तित्व है जो है वो अधिगम में भी सहायक होता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में अपन नेक्स्ट बात करते हैं कि व्यक्तित्व, यहाँ पर देखो, व्यक्तित्व में व्यक्ति के व्यवहार का समग्र रूप प्रस्तुत होता है। दोस्तों यानी कि व्यक्तित्व के बारे में जब बताया जाता है तो व्यक्ति के व्यवहार का समग्र रूप देखा जाता है, शारीरिक रूप भी देखा जाता है, मानसिक भी देखा जाता है, सामाजिक भी देखा जाता है, चारित्रिक विशेषता भी उसमें सम्मिलित की जाती है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में दोस्तों ये एग्जाम में क्वेश्चन एक बार आया हुआ है कि जो व्यक्तित्व जो शब्द है, आज से लगभग 2000 वर्ष पूर्व व्यक्तित्व के लिए Personality शब्द का प्रयोग किया गया था, जो लैटिन भाषा के पर्सोना, दोस्तों ये वर्ड एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो लैटिन भाषा के किस शब्द से बना हुआ है? पर्सोना से, जिसका अर्थ क्या होता है? जिसका अर्थ होता है मुखौटा, मुखौटा या नकाब या मास्क। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको ध्यान रखना है, मुखौटा या नकाब। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि व्यक्तित्व में शारीरिक और संज्ञानात्मक, दोस्तों दोनों प्रकार की, शारीरिक और संज्ञानात्मक दोनों प्रकार के गुण सम्मिलित किए जाते हैं। संज्ञानात्मक का अर्थ होता है मानसिक क्रियाओं से संबंधित। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं व्यक्तित्व की परिभाषाएं। ठीक है दोस्तों, मैं आपको सभी महत्वपूर्ण चीज़ें जो व्यक्तित्व से एग्जाम में पूछी जाती है वो इस वीडियो में बताऊंगा, और एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको बिल्कुल नहीं बताने वाला इस वीडियो में। सभी जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जहां से क्वेश्चन बनता है और जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है, वो मैं आपको इस वीडियो में सभी क्लियर करवा दूंगा। अब देखते हैं परिभाषा। सबसे पहले अपन परिभाषा बात करते हैं वाटसन की परिभाषा। ठीक है दोस्तों, तो वाटसन ने क्या परिभाषा दी थी व्यक्तित्व को लेके, तो इधर अपन पढ़ लेते हैं वाटसन की परिभाषा। अब देखें, साथ साथ में मैं दोस्तों आपको याद भी करवा दूंगा। तो वाटसन ने परिभाषा दी थी कि विश्वसनीय सूचनाओं प्राप्त करने के दृष्टिकोण से काफ़ी लंबे समय तक वास्तविक निरीक्षण करने के पश्चात व्यक्ति में जो क्रियाएं और व्यवहार का जो रूप पाया जाता है उसे व्यक्तित्व कहा जाता है। तो दोस्तों इसमें आपको एक चीज़ को अंडरलाइन करके ध्यान रखनी है। किस चीज़ को अंडरलाइन करना है? निरीक्षण या अवलोकन। ठीक है दोस्तों, तो निरीक्षण या अवलोकन करके व्यक्तित्व का पता लगाने के बारे में किसने कहा था? वाटसन ने। ठीक है दोस्तों, वाटसन ने। ठीक है, नेक्स्ट दूसरी जो परिभाषा है दोस्तों, मैं इसमें सभी महत्वपूर्ण परिभाषाएं आपको बताऊंगा जितने भी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, दूसरी परिभाषा है मार्टन प्रिंस की। तो मार्टन प्रिंस ने क्या परिभाषा दी थी कि व्यक्तित्व व्यक्ति की सभी प्रकार की जन्मजात प्रकृति, आवेगों, प्रवृत्तियों, इच्छाओं और मूल प्रवृत्तियों और अनुभवों के द्वारा अर्जित बातों का योग होता है। ठीक है ना दोस्तों, तो ये किसने दी? मार्टन एंड प्रिंस की परिभाषा थी। नेक्स्ट परिभाषा बात करते हैं G W Allport. G W Allport ने क्या परिभाषा दी है व्यक्तित्व को लेकर? तो आप यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट परिभाषा है दोस्तों, कई बार एग्जाम में पूछी हुई एक परिभाषा है, इसलिए इसको आप महत्वपूर्ण समझना कि व्यक्तित्व व्यक्ति में उन मनोदैहिक मनोदैहिक व्यवस्थाओं का गतिशील संगठन है जो कि वातावरण के साथ उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करता है। यानी मनोदैहिक व्यवस्थाओं का गतिशील संगठन किसने बताया व्यक्तित्व को, तो वो किसने बताया था? ऑलपोर्ट ने। ठीक है दोस्तों, तो ये इंपॉर्टेंट परिभाषा आपको ध्यान रखनी है। तीसरी परिभाषा बात करते हैं केटल की, कि केटल ने क्या परिभाषा दी थी। तो केटल की परिभाषा है व्यक्तित्व वह है जिसके द्वारा हम यह भविष्यवाणी कर सकते हैं कि कोई व्यक्ति किस परिस्थिति में क्या कर सकता है। यानी कि व्यक्तित्व के द्वारा हम अपन भविष्यवाणी कर सकते हैं व्यक्ति की। ठीक है, तो ये परिभाषा किसने दी थी? केटल ने। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट आप इसको ऐसे भी ध्यान रख सकते हो, जैसे केटल यानी कि केट जो होती है, बिल्ली जो होती है, वो अपने रास्ता काट जाती है, तो अपन भविष्यवाणी कर सकते हैं ना। जैसे भविष्यवाणी करते हैं, कुछ लोग उसको अच्छा मानते हैं, कुछ लोग उसको अपशगुन मानते हैं, तो भविष्यवाणी कर सकते हैं। तो उस हिसाब से इसको रिलेटेड करके आप याद कर सकते हो। नेक्स्ट परिभाषा अपन देखते हैं आइजेक की। आइजेक ने क्या कहा? व्यक्तित्व व्यक्ति के चरित्र, स्वभाव, बुद्धि और शारीरिक बनावट का थोड़ा बहुत ऐसा स्थायी और स्थिर संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करता है। ठीक है दोस्तों, तो ये परिभाषा किसने दी थी? आइजेक ने। नेक्स्ट अपन बात करते हैं मन की परिभाषा। एनम मन की जो परिभाषा थी व्यक्तित्व को रिलेटेड, तो वो अपन इसमें पढ़ते हैं मन की परिभाषा। व्यक्तित्व की परिभाषा उस अति विशेषता पूर्ण संगठन के रूप में की जा सकती है जिसमें व्यक्ति की संरचना, व्यवहार के ढंग, रुचियां, अभिवृत्तियां, क्षमताओं, योग्यताएं सम्मिलित है। ठीक है, तो ये किसने परिभाषा दी थी? मन ने। यानी जिसमें रुचियां और अभिवृत्तियां और क्षमताओं की बात करें तो रुचि और अभिरुचि किससे रिलेटेड होती है? मन से रिलेटेड होती है। इस प्रकार से अपन इसको ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं वॉरेन की परिभाषा। तो वॉरेन ने व्यक्तित्व के बारे में क्या कहा कि व्यक्तित्व व्यक्ति का वह संपूर्ण मानसिक संगठन है। यहाँ ध्यान रखना दोस्तों, संपूर्ण मानसिक संगठन है जो उसके विकास की किसी भी अवस्था में होता है। तो विकास की किसी भी अवस्था में होता है संपूर्ण मानसिक संगठन, किसने बताया व्यक्तित्व को? वॉरेन ने। ठीक है दोस्तों, अब अपन नेक्स्ट बात करते हैं।
रेक्स की परिभाषा। तो दोस्तों रेक्स रॉक ने क्या बोला था कि व्यक्तित्व समाज द्वारा मान्य और अमान्य गुणों का संतुलन है। ये किसने बोला? रेक्स रॉक ने, मान्य और अमान्य गुणों का संतुलन। उसके बाद में अपन नेक्स्ट परिभाषा की बात करते हैं, डेसिल। डेसिल ने क्या कहा व्यक्तित्व को लेकर? डेसिल की परिभाषा, संपूर्ण रूप से उसकी प्रतिक्रियाओं की ऐसी अवस्था जिसे सामाजिक रूप से देखा जा सकता है। यानी कि सामाजिक देख अपन देख कब सकते हैं दोस्तों? दिन में, यानी डे में अपन देख सकते हैं ना, तो ऐसे इसको रिलेटेड कर सकते हैं। यह व्यक्ति के व्यवहारों का एक समायोजित संकलन है जो उसके व्यवहार व्यवस्थापन के लिए व्यक्ति उपयोग करता है। ये किसकी परिभाषा थी? डेसिल की। नेक्स्ट परिभाषा अपन बात करते हैं ड्राइवर की, कि ड्राइवर ने क्या बोला था। तो ड्राइवर, ड्राइवर की परिभाषा देखो दोस्तों, व्यक्तित्व व्यक्-, व्यक्तित्व शब्द का प्रयोग व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक, नैतिक और सामाजिक गुणों के सुसंगठित और गत्यात्मक संगठन के लिए किया जाता है। ठीक है, जिसे वह अन्य व्यक्तियों के साथ अपने सामाजिक जीवन के आदान प्रदान में व्यक्त करता है। ठीक है दोस्तों, तो ये परिभाषा किसकी थी? ड्राइवर की, आदान प्रदान करता है। तो दोस्तों लाने ले जाने का काम कौन करता है? ड्राइवर करता है। तो उसके आधार पर अपन ड्राइवर इस तरीके से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट परिभाषा अपन बात करते हैं वुडवर्थ की, कि वुडवर्थ ने व्यक्तित्व को लेकर क्या कहा था। तो व्यक्तित्व व्यक्ति की व्यवहार की संपूर्ण गुणात्मकता है, यानी व्यक्तित्व व्यक्ति के व्यवहार की संपूर्ण गुणात्मकता, ये किसने बोला था? वुडवर्थ ने। और ये इंपॉर्टेंट परिभाषा है दोस्तों, तो ध्यान रखना, वुडवर्थ ने क्या बोला? व्यवहार की संपूर्ण गुणात्मकता है। उसके बाद में वैलेंटाइन ने क्या बोला था व्यक्तित्व की परिभाषा के अंदर, कि व्यक्तित्व जन्मजात और अर्जित प्रवृत्तियों का योग है। ये किसने परिभाषा दी थी? वैलेंटाइन ने। तो दोस्तों ये तो परिभाषा थी व्यक्तित्व, व्यक्ति से व्यक्तित्व की जो महत्वपूर्ण परिभाषा थी वो है। अब अपन आगे बढ़ते हैं, अब अपन बात करते हैं व्यक्तित्व के सिद्धांत। ठीक है दोस्तों, तो व्यक्तित्व के सिद्धांत कौन-कौन से हैं उसके बारे में अपन चर्चा करते हैं विस्तृत रूप से। तो व्यक्तित्व के सिद्धांत पढ़ेंगे तो सबसे पहले सिद्धांत पढ़ते हैं मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत। दोस्तों मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत किसने दिया था? सिगमंड फ्रायड ने दिया था। सिगमंड फ्रायड, फ्रायड वियना ऑस्ट्रेलिया के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक थे और उन्हें एवं मनोविश्लेषणवादी विचारधारा के जन्मदाता माना जाते हैं। तो आपको पूछ ले कि मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत किसने दिया था, तो सिगमंड फ्रायड ने। फ्रायड ने चेतना के तीन स्तर बताए थे। फ्रायड ने चेतना के तीन स्तर बताए थे। कौन कौन से स्तर बताए थे? चेतन, अचेतन और अर्धचेतन। सबसे पहले बात करते हैं चेतन की। तो चेतन के अंदर उन्होंने क्या बताया कि सिगमंड फ्रायड के अनुसार चेतन मन का वह भाग है, यानी कि चेतन मन का वह भाग है जिसका संबंध वर्तमान से है। तो अगर आपको पूछ ले कि किस मन का वर्तमान से संबंध है तो वो चेतन मन का है। अतः इस भाग में वे इच्छाएं, विचार एवं अनुभव होते हैं जिसके बारे में व्यक्ति अवगत होता है। यह मन का लघुत्तम उपखंड है। जगत की वास्तविकताओं के साथ चेतन मन का निकट संबंध होता है, अतः इसका इनका आसानी से पुनः स्मरण किया जा सकता है। चेतन मन व्यक्तिगत, नैतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक आदर्शों का भंडार माना जाता है। तो दोस्तों इसके अंदर चेतन मन से रिलेटेड जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपके बन सकते थे वो आपको एक तो ये ध्यान रखना है कि चेतन मन जो है वो वर्तमान से संबंधित होता है। एक दूसरा जो चेतन मन है वो अपने मन का एक बटा दसवां हिस्सा माना जाता है। और साथ में जो चेतन मन है वो आपको यहाँ एक जो महत्वपूर्ण लाइन है ये ध्यान रखनी है कि चेतन मन व्यक्तिगत, नैतिक और सामाजिक और सांस्कृतिक आदर्शों का भंडार माना जाता है। उसके बाद में अपन नेक्स्ट मन की बात करते हैं, अर्धचेतन की। तो अर्धचेतन के अंदर क्या है, थोड़ा मैं जूम कर देता हूँ। अर्धचेतन, चेतन एवं अचेतन का मध्य भाग अर्धचेतन होता है। अर्धचेतन के विषय न तो तत्काल चेतना में रहते हैं और न ही अचेतन में। अर्धचेतन मन का वह भाग है जिसके विषय को प्रयत्न करके याद किया जाता है। तो ऐसा क्वेश्चन आ जाए जो अंडरलाइन किया हुआ ये इंपॉर्टेंट है कि किस मन में प्रयत्न करके याद किया जाता है, तो अर्धचेतन में। यह मन का एक छोटा भाग है। इसके विषय का तात्कालिक ज्ञान व्यक्ति को नहीं होता, किंतु वह प्रयास द्वारा इसका प्रत्यास्मरण कर उसे पुनः चेतना में ला सकता है। यानी कि भूलने की अवस्था अगर का बात की जाए कि भूलने की अवस्था कौन से मन में होती है, तो वो अर्धचेतन मन में होती है। उसके बाद में अपन बात करते हैं अचेतन की। ठीक है दोस्तों, तो व्यक्ति अपने आसपास के वातावरण में अनेक अनुभवों को प्राप्त करता है। इनमें से अनेक अनुभव न तो चेतन में होते हैं न ही अर्धचेतन में। यह अनुभव अचेतन मन में एकत्रित हो जाते हैं। अचेतन मन का वह भाग, अचेतन मन का वह भाग है जिसमें अनुभव किए हुए ऐसे विषय व सामग्री होती है जिन्हें व्यक्ति इच्छा अनुसार याद नहीं कर पाता। फ्रायड के अनुसार अचेतन मन काम शक्ति का भंडार होता है। यह मन का सबसे बड़ा भाग है, यानी कि जो अचेतन मन है वो मन का सबसे बड़ा भाग है। यह आपको महत्वपूर्ण जो आपको ध्यान रखना है वो ये चीज़ें ध्यान रखनी है। ठीक है दोस्तों, यह मन का सबसे बड़ा भाग है जो व्यक्ति के नियंत्रण से बाहर होता है। अचेतन में तर्क और नैतिकता का स्थान नहीं होता। दोस्तों तर्क और नैतिका नैतिकता का स्थान चेतन मन में होता है, अचेतन मन में इसका स्थान नहीं होता। इसमें दमित इच्छाएं पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या पाई जाती है? दमित इच्छाएं पाई जाती है, ये आपको ध्यान रखनी है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में अपन नेक्स्ट बात करते हैं कि मानव मन के आधार पर, मानव मन के आधार पर फ्रायड ने उसके द्वारा की जाने वाली क्रियाएं तीन स्तर बताए, तीन स्तर बताए। पहला तो इड, दूसरा ईगो और तीसरा सुपर ईगो, जो अपन आगे देखेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इड की। इड, इड में व्यक्ति के व्यवहार और व्यक्तित्व से संबंधित अनैतिक भावनाओं का संग्रह होता है। इड में जो इड है उसमें अनैतिक भावनाओं का संग्रह होता है, आपको ये विशेष तौर से ध्यान रखना। ठीक है दोस्तों, ये मैं अंडरलाइन करके दिखा देता हूँ, अनैतिक भावनाओं का संग्रह होता है। इसी के माध्यम से मनुष्य इंद्रिय जनित सुखों की खोज करता है। इसे सुखदायी सिद्धांत भी कहते हैं और ये अचेतन मन में पाया जाता है। जो इड जो होता है वो अचेतन मन में पाया जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं अपन ईगो की, कि ईगो क्या होता है। ईगो, यदि इड को अपनी इच्छा पर छोड़ दिया जाए, ईगो को हिंदी में अहम कहते हैं। ठीक है दोस्तों, यदि इड को अपनी इच्छा पर छोड़ दिया जाए तो इसका परिणाम दुखदायी होता है। अतः ईगो व्यक्ति को क्या किया जाना चाहिए और क्या नहीं किया जाना चाहिए इसका ज्ञान होता है, ज्ञान करवाता है। दोस्तों ये क्वेश्चन एग्जाम में आया, आया हुआ क्वेश्चन है, तो आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है कि किस स्तर में व्यक्ति को ये ज्ञान होता है कि क्या किया जाना चाहिए और क्या नहीं किया जाना चाहिए, मतलब सही और गलत का पता कौन से स्तर में होता है, तो वो होता है अहम या ईगो में। इसे वास्तविकता का सिद्धांत भी कहते हैं। यह अर्धचेतन मन में सक्रिय होता है और सही गलत का निर्णय कौन करता है दोस्तों, आपको ध्यान रखनी है दोनों, ये अर्धचेतन में होता है और सही गलत का निर्णय कौन करता है, ईगो करता है। ठीक है दोस्तों, ईगो के अंदर होता है। अपन अब नेक्स्ट बात करते हैं, ये वास्तविकता का सिद्धांत होता है। ईगो व्यक्ति एवं समाज के मध्य समायोजन का कार्य करता है, यानी कि सामाजिक मूल्य का निर्धारण कौन से मन में होता है, वो ईगो में होता है, अहम में होता है। ठीक है, उसके बाद में बात करते हैं सुपर ईगो। सुपर ईगो में व्यक्ति क्या करता है, ये व्यक्ति के आदर्श और नैतिक स्वरूप का प्रतिनिधित्व करता है। यानी व्यक्ति के आदर्श और नैतिक स्वरूप की बातें व्यक्ति कौन से स्तर में करता है, सुपर ईगो में। यानी इसमें व्यक्ति अपने आप को देवदूत समझता है, इसको परम अहम भी कहते हैं और ये चेतन मन में पाया जाता है। आगे अपन पढ़ते हैं इसमें यहाँ से ये न्यायाधीश के समान कार्य करता है। न्यायाधीश के समान कार्य का मतलब कि सही गलत का ये निर्णय करता है, ठीक है। इसका संबंध, ये आदेश मतलब इसमें आदेश दिए जाते हैं, एकदम ये यथार्थता पर आधारित होता है। इसका संबंध चेतना से होता है। ये सर्वाधिक देर से विकसित होता है तथा व्यक्ति के आदर्श की भावना उत्पन्न करता है। इसे आदर्शवादी सिद्धांत कहते हैं। ये चेतन मन में सक्रिय होता है। दोस्तों आपको ध्यान रखना है, सही गलत का निर्णय तो कौन सा करता है? आपका ईगो। सुपर ईगो न्यायाधीश की तरह काम करता है। ये ये कहता है कि इंसान गलतियां कर ही नहीं सकता, ये अपने आप को देवदूत समझता है। तो सब कुछ इंसान अपने आप को सब कुछ समझता है, वो सुपर ईगो वाली स्थिति होती है, ठीक है। जैसे कहते हैं ना, कोई अपने आप को सब कुछ समझने लग जाता है, इसका मतलब वो सुपर ईगो वाले स्तर में है। उसके बाद में देखो दोस्तों, फ्रायड ने व्यक्तित्व संबंधी कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातें बताई थी। एक तो मूल प्रवृत्ति के बारे में बताया था। मूल प्रवृत्ति के बारे में सबसे पहले किसने बताया था? फ्रायड ने बताया था, ठीक है दोस्तों। ये यहाँ पर मूल प्रवृत्ति, वैसे मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत किसने दिया हुआ है, आपको ध्यान रखना है, सिगमंड फ्रायड ने। मनोविश्लेषणवादी तो सिगमंड फ्रायड और मूल प्रवृत्तियों का विलियम मैकडूगल, ये ध्यान रखना है। लेकिन इन्होंने मूल प्रवृत्तियों के बारे में इन्होंने भी बताया है कुछ। मूल प्रवृत्ति जो चौदह मूल प्रवृत्ति होती है वो किसने बताई है? विलियम मैकडूगल ने। ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं हो जाना। और मनोविश्लेषणवादी जो सिद्धांत है वो दिया हुआ है फ्रायड का। अब फ्रायड ने देखो मूल प्रवृत्ति के बारे में क्या कहा है। फ्रायड ने मूल प्रवृत्ति हेतु जर्मन शब्द ट्राइब का प्रयोग किया है। उन्होंने दो मूल प्रवृत्तियां बताई है। फ्रायड ने दो मूल प्रवृत्तियां बताई है, एक तो जीवन मूल प्रवृत्ति या जीवन व्रंत मूल प्रवृत्ति, व्रंत भी आ सकता है यहाँ, और दूसरी मृत्यु मूल प्रवृत्ति। पहले जीवन मूल प्रवृत्ति की बात करते हैं। इसका संबंध मानसिक ऊर्जा से होता है। किससे होता है? मानसिक ऊर्जा से होता है, जिसके कारण व्यक्ति रचनात्मक कार्य करता है। जीवन मूल प्रवृत्ति को इरोस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इरोस, जीवन मूल प्रवृत्ति को। तो उसके बाद में बात करते हैं मृत्यु मूल प्रवृत्ति। इसका संबंध विनाश से होता है, जिसके कारण व्यक्ति घृणा, जिसके कारण व्यक्ति घृणा और आगे अपना इधर पढ़ते हैं बर्बादी और विध्वंस कार्य करता है। व्यक्ति मूल प्रवृत्ति को, मृत्यु मूल प्रवृत्ति को थेनाटोस कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? थेनाटोस। अपन आगे बात करते हैं लिबिडो। उन्होंने एक शब्द और दिया था लिबिडो। लिबिडो क्या होता है? यहाँ पर आप देख सकते हो, यह आया हुआ क्वेश्चन, पूछा हुआ क्वेश्चन है। फ्रायड काम शक्ति को, काम शक्ति को लिबिडो कहते हैं। लिबिडो को मानसिक ऊर्जा का राग कहा जाता है। लिबिडो को क्या कहा जाता है? मानसिक ऊर्जा का राग। और जो लिबिडो है वो अचेतन मन में पाया जाता है, ठीक है दोस्तों। और व्यक्तित्व की मौलिक इकाई भी कहते हैं लिबिडो को, ये ध्यान रखना दोस्तों। व्यक्तित्व की मौलिक इकाई क्या होती है? लिबिडो होती है। उसके बाद में उन्होंने एक वर्ड और दिया था, नार्सिसिज्म।
बालक अपने ही रूप पर मोहित हो जाता है उसे नार्सिसिज्म कहते हैं। इसे फ्रायड ने नार्सिसिज्म या स्वमोहन कहा। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों उन्होंने ये भी बताया कि ओडिपस और अलेक्जेंड्रा ग्रंथ के बारे में भी फ्रायड ने बताया था कि फ्रायड ने लड़कियों में अलेक्ट्रा और लड़कों में ओडिपस ग्रंथि का होना स्पष्ट किया है। यानी कि लड़कियों में अलेक्ट्रा ग्रंथि पाई जाती है। अलेक्ट्रा का मतलब होता है ये मातृ विरोधी होती है, और यानी कि जो लड़कियां होती है वो माताओं से कम पित, जो पिता होता है उससे ज़्यादा लगाव रखती है। और जो लड़के होते हैं उनमें ओडिपस ग्रंथि पाई जाती है, यानी कि ओडिपस यानी पितृ विरोधी ग्रंथि पाई जाती है, सक्रिय होती है। उसके बाद में दोस्तों अपन बात करते हैं व्यक्तित्व का दूसरा सिद्धांत। व्यक्तित्व का जो दूसरा सिद्धांत है वो देखिए आप यहाँ पर, इसमें व्यक्तिवादी उपागम सिद्धांत। दोस्तों व्यक्तिवादी जो उपागम सिद्धांत है ये किसने दिया था? एडलर ने दिया था। सबसे पहले देखिए व्यक्तिवादी उपागम सिद्धांत आप, और ये किसने दिया था? एडलर ने दिया था। यहाँ गोला किया हुआ है एडलर। एडलर ने व्यक्तित्व के अध्ययन में व्यक्तिक दृष्टिकोण को जन्म दिया। उनके अनुसार व्यक्तियों में महत्वपूर्ण बनने तथा शक्ति ग्रहण करने की बहुत अधिक अभिलाषा होती है। प्रत्येक व्यक्ति श्रेष्ठ और महत्वपूर्ण बनने का प्रयत्न करता है। ये किसने बताया था? एडलर ने बताया था व्यक्तिवादी सिद्धांत में। इस प्रयत्न को व्यक्ति के जीने का ढंग अर्थात व्यक्ति द्वारा जीवन लक्ष्य और उन लक्ष्यों की पूर्ति के लिए किए जा रहे प्रयत्नों के द्वारा जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में अतः व्यक्तित्व निर्माण में उनके महत्वपूर्ण तथा शक्तिशाली बनने संबंधी अभिप्रेरक का योगदान रहता है। उसके बाद में व्यक्तित्व का जो तीसरा सिद्धांत है ये इंपॉर्टेंट है, विश्लेषणवाद, विश्लेषणात्मक सिद्धांत। ये युंग ने दिया था। युंग युंग ने व्यक्तित्व रचना हेतु मानव मन को तीन भागों में यानी चेतन मन, व्यक्तिगत अचेतन मन और सामूहिक अवचेतन मन में बांटा और बताया कि किसी विशेष समय और परिस्थिति में मानव व्यवहार मन के इन तीनों भागों द्वारा संचालित होता है। युंग के अनुसार, देखो युंग ने क्या कहा है, युंग के अनुसार व्यक्तित्व और व्यवहार को दिशा प्रदान करने में आत्म अभिव्यक्ति नामक अभिप्रेरक कार्य करता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, युंग के अनुसार आत्म अभिव्यक्ति अभिप्रेरक कार्य करता है व्यक्तित्व और व्यवहार को दिशा प्रदान करने के लिए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं, सामान्य होने की अवस्था में अगर जीवन शक्ति का प्रवाह अंदर की ओर होता है तो व्यक्ति में अंतर्मुखी और बाहर की ओर होता है तो व्यक्ति बहिर्मुखी कहलाता है। नेक्स्ट अपन देखते हैं, प्रतिकारक सिद्धांत प्रणाली, प्रतिकारक प्रणाली या प्रतिकारक प्रणाली सिद्धांत, ठीक है दोस्तों। तो इस ये किसने दिया था? केटल ने दिया, दिया था, आरबी केटल ने, ठीक है। आरबी केटल ने व्यक्तित्व संबंधी 16 कारकों की एक सूची प्रदान की। तो, तो जो 16 कारकों की सूची होते हैं, 16 पीएफ मापनी भी कहते हैं, 16 पीएफ मापनी, ठीक है। इनका उपयोग करके करते हुए व्यक्ति व्यक्तित्व परिसूची का निर्माण किया गया था। केटल ने व्यक्तित्व संबंधी दो गुणों, ऊपरी विशेषताओं और आधारभूत विशेषताओं की चर्चा की। केटल के अनुसार 16 व्यक्तित्व कारकों के द्वारा व्यक्तित्व निर्माण होता है और प्रत्येक कारक एक गुण होता है। वर्तमान मनोवैज्ञानिकों ने 16 कारकों की संख्या 5 कारकों तक सीमित कर दी, जिनमें बहिर्मुखी, समझौतावादी प्रकृति, अंतरात्मक, अंतरात्मा की आवाज़ और संवेदा, संवेगात्मक स्थिरता और संस्कृति का प्रयोग, ये आपने जो 16 कारक हैं उनमें से 5 कारक बना दिए हैं वर्तमान में। तो आपको ध्यान रखना के, केटल ने कितने कारक दिए थे? 16, ठीक है। तीसरा सिद्धांत है मूरे का सिद्धांत है धनात्मक और ऋणात्मकता का, ये आपको ध्यान रखना है मूरे का सिद्धांत। इसके अनुसार व्यक्तित्व का निर्माण कार्यात्मक रूपों की निरंतरता से, धनात्मक ऋणात्मक या ऋणात्मक धनात्मक अभिनिवेश से और संबंध मतभेद से और सक्रियता और निष्क्रियता से होता है। तो ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है पांचवा। अब देखो दोस्तों व्यक्तित्व मापन, व्यक्तित्व मापन की जो विधियां हैं दोस्तों, व्यक्तित्व मापन और इसमें जो इंपॉर्टेंट है व्यक्तित्व मापन की विधियां। दोस्तों व्यक्तित्व मापन की दो प्रकार की विधि होती है, एक तो प्रक्षेपी और एक अप्रक्षेपी, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले जो अपन पढ़ रहे हैं वो अप्रक्षेपी विधियां हैं और इनमें भी पहला जो टाइप है वो है आत्मनिष्ठ विधि। तो आत्मनिष्ठ विधि को किसने दी थी? तो कुछ विधियों, आत्मनिष्ठ विधि तो जो क्या है कि दार्शनिक विधि थी, तो इसलिए इसका कोई पर्टिकुलर, इसका कोई वैज्ञानिक नाम, कोई जन्मदाता नहीं माना गया। इन विधियों में सबसे पहले बात करते हैं आत्मनिष्ठ विधि की। इन विधियों में व्यक्ति अपने बारे में स्वयं स्पष्ट करता है आत्मनिष्ठ विधि में। तो किस विधि में व्यक्ति स्वयं स्पष्ट करता है? आत्मनिष्ठ विधि में। एवं मापनकर्ता का प्रभाव परिणामों पर पड़ता है। इन विधियों में निम्न विधियां सम्मिलित है। जो आत्मनिष्ठ विधि है इसके प्रकार बताए गए हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसमें एक बार मैं स्टॉप करके फिर से चालू करता हूँ। आत्मनिष्ठ जो विधि है इसका जो पहला प्रकार है वह है आत्मकथा विधि या अंतर्दर्शन विधि, इसका दोस्तों दूसरा नाम है, या ऑटोबायोग्राफी। ये जॉन लॉक के समय देखने को मिला था। और इसका शिक्षा में जो प्रयोग किसने किया था? शिक्षा में प्रयोग विलियम वुड और टिचनर ने किया था, ठीक है दोस्तों। इसका जो महत्वपूर्ण जो पार्ट है वो विलियम वुड और टिचनर है कि शिक्षा में प्रयोग आत्मकथा या फिर अंतर्दर्शन विधि या ऑटोबायोग्राफी का प्रयोग किसने किया था, तो विलियम वुड और टिचनर ने। उसके बाद में इसका जो दूसरा प्रकार है वो अपन इधर पढ़ते हैं।
जो आपकी अंतर्दर्शन विधि है, इसमें क्या होता है, इसमें व्यक्ति अपने जीवन संबंधी विशेष घटनाओं तथा व्यक्तित्व संबंधी बहुत सी बातों को प्रकाश में लाने का प्रयास करता है। अतः जब व्यक्ति अपने जीवन की कथा अपने आप लिखकर व्यक्ति अभिव्यक्त करता है तो इस प्रकार लिखी हुई आत्मरचना आत्मकथा कहलाती है। तो दोस्तों ये दूसरी विधि है, ये इंपॉर्टेंट विधि है, ये आपको विशेष तौर से ध्यान रखनी है। जीवन इतिहास विधि, जीवन इतिहास विधि या जीवन वृंत विधि, केस स्टडी, और ये किसने दी थी? टाइडमैन ने। तो दोस्तों यह इंपॉर्टेंट विधि है, तो आपको विशेष तौर से इसको ध्यान रखना है, ठीक है। व्यक्ति इतिहास विधि भी कहते हैं इसे, जीवन इतिहास विधि भी कहते हैं, जीवन वृंत विधि भी कहते हैं। तो इसमें अपन बात करते हैं यहाँ से आगे। इस विधि में व्यक्ति के व्यवहार के कारणों का पता लगाने हेतु उसके वर्तमान और इतिहास का अध्ययन किया जाता है। यह विधि नैदानिक मनोविज्ञान में विशेष रूप से प्रयोग की जाती है। इसमें व्यक्ति के निकट संबंधियों और माता-पिता इत्यादियों द्वारा व्यक्ति के बारे में पता किया जाता है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद में बात करते हैं साक्षात्कार विधि। किसी भी व्यक्ति में व्यक्ति से आमने सामने बैठकर वार्तालाप द्वारा व्यक्तित्व संबंधी सूचनाएं प्राप्त करना साक्षात्कार विधि है। साक्षात्कार विधि में गेरेट के अनुसार दो भेद हैं, एक तो संचरित और एक असंचरित। संचरित का मतलब प्रश्नों की संरचना पूर्व में कर ली हो, असंचरित का मतलब अनौपचारिक रूप से, मतलब कि ऐसे रैंडम क्वेश्चन पूछते हैं। उसके बाद में प्रश्नावली विधि। प्रश्नावली विधि दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखनी है। प्रश्नावली विधि किसने दी थी? वुडवर्थ ने। इस विधि को कागज पेंसिल परीक्षण भी कहा जाता है। कागज पर छपे हुए प्रश्नों अथवा कथनों की सहायता से व्यक्तित्व का मूल्यांकन किया जाता है। प्रश्नावली के चार प्रकार हैं, ठीक है दोस्तों। तो प्रश्नावली के चार प्रकार कौन कौन से हैं ध्यान रखना दोस्तों। एक तो बंद प्रश्नावली, कौन कौन से हैं? बंद प्रश्नावली, आप यहाँ पर देख सकते हो चार प्रकार। बंद प्रश्नावली यानी बंद प्रश्नावली वो होती है जिसमें हाँ और नहीं में उत्तर दिया जाता है। दूसरे खुली प्रश्नावली यानी इसमें उत्तर देने के लिए व्यक्ति स्वतंत्र होता है, अपने हिसाब से उत्तर दे सकता है। तीसरा चित्रित प्रश्नावली यानी कि जिसमें चित्र बनाना जरूरी होता है। और चौथा प्रकार होता है मिश्रित प्रश्नावली यानी कि इसमें सब कुछ को मिलाकर आंसर दिया जाता है। उसके बाद में व्यक्तित्व परिसूची विधि, यह प्रश्नावली से ही मिल मिलती जुलती विधि है और इसमें इस विधि में किंतु व्यक्तित्व परिसूची में प्रश्न अथवा कथन अधिकांशतः उत्तम पुरुष से संबंधित होते हैं, तो ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट बात करते हैं वस्तुनिष्ठ विधियाँ। अब यहाँ से आपको सभी इंपॉर्टेंट विधियाँ आपकी शुरू हो जाती है, तो आपको ध्यान रखना है।
वस्तुनिष्ठ विधियाँ, सबसे पहले बात करते हैं निरीक्षण विधि। निरीक्षण विधि किसने दी थी? वाटसन ने, और इसे बहिर्दर्शन विधि भी कहते हैं। निरीक्षण द्वारा व्यक्ति के व्यक्तित्व का मूल्यांकन का प्रयास किया जाता है। निरीक्षण के दो भेद होते, दो प्रकार बताए इसमें, एक तो घोषित निरीक्षण और एक अघोषित निरीक्षण। दूसरी विधि है समाजमिति विधि। ये इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है और जो एग्जाम में पूछा था वो केवल प्रतिपादक पूछा था इसका, है ना, तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। समाजमिति विधि, बालक जब समूह में कार्य करते हैं तब उसमें सामाजिक संबंध स्थापित हो जाते हैं, अतः समूह के सदस्यों के अंतर्व्यक्तिक संबंधों का अध्ययन समाजमिति विधि में किया जाता है। यानी कि व्यक्ति के दो व्यक्तियों के बीच जो संबंध स्थापित हो जाते हैं उनका जो अध्ययन किया जाता है वो समाजमिति विधि में किया जाता है। इसके प्रतिपादक कौन है? J L Moreno. Next है क्रम निर्धारण मापनी। ये इंपॉर्टेंट नहीं है कोई खास, इसको पढ़ लेते हैं एक बार। इस विधि में दूसरे व्यक्तियों से यह जानने का प्रयास किया जाता है कि कोई व्यक्ति किन्हीं व्यक्तित्व संबंधी गुणों का, गुणों के हिसाब से कैसा है, अतः एक मापदंड के आधार पर किसी गुण विशेष की उपस्थिति अथवा अनुपस्थिति की मात्रा व्यक्त की जाती है। नेक्स्ट है चौथी शारीरिक परीक्षण विधि। तो इसमें नार्को टेस्ट वगैरह इत्यादि होता है, तो ये शारीरिक लक्षणों को देखकर इसमें अध्ययन किया जाता है। अब बात करते हैं प्रक्षेपी विधियाँ कि प्रक्षेपी विधि कौन-कौन सी है। दोस्तों अब ये जो आगे आपको चार प्रकार की विधियाँ बताने जा बताने जा रहे हैं, ये चारों प्रकार की विधियों से क्वेश्चन हर बार हर एग्जाम में पूछा जाता है, तो आपको विशेष तौर से इन चारों विधियों को गौर करके पढ़ना है, आराम से समझना है। तो देखो सबसे पहले बात करते हैं प्रक्षेपी विधि। उपयुक्त विधियां व्यक्ति के बाहरी अथवा चेतन मन के मूल्यांकन हेतु प्रचलित होती है। मतलब ऊपर जो विधियां हैं वो अप्रक्षेपी विधियां हैं और वो किसके लिए यूज की जाती है? चेतन मन के लिए या बाहरी उसका मूल्यांकन करने के लिए, बाहरी मन का मूल्यांकन करने के लिए। लेकिन जो प्रक्षेपी विधियां होती है वो उसके अचेतन मन का मूल्यांकन करने के लिए यूज होती है, यानी अचेतन मन में दमित इच्छाओं के बारे में जानने के लिए होती है। तो इसको पढ़ो। उपयुक्त विधियां द्वारा व्यक्ति के बाहरी अथवा चेतन मन के मूल्यांकन हेतु प्रचलित होती है, किंतु वास्तविक मूल्यांकन हेतु अचेतन मन व अवचेतन मन का ज्ञान होना अत्यावश्यक है। अतः प्रक्षेपी विधियों द्वारा व्यक्ति के अचेतन और अवचेतन मन का अध्ययन किया जाता है। प्रक्षेपण का शाब्दिक अर्थ है आरोपण अथवा वस्तु विशेष में अपने व्यवहार तथा व्यक्तित्व संबंधी व्यवहार अथवा व्यक्तित्व संबंधी गुणों के अनुसार कोई विशेष बात देकर अभिव्यक्त करना प्रक्षेपी विधियों में व्यक्ति को कोई चित्र, तस्वीर, अर्थहीन रचना, रचनाहीन उद्दीपक दिखाकर प्रतिक्रिया करवाई जाती है एवं अचेतन एवं अर्धचेतन मन का ज्ञान व्यक्तित्व मापन हेतु करते हैं। यानी कि इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि प्रक्षेपी विधियों में अचेतन मन और अर्धचेतन मन का अध्ययन किया जाता है। ठीक है दोस्तों, ये आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट अब अपन इसके प्रकार पढ़ लेते हैं प्रक्षेपी विधियों के। सबसे पहले अपन प्रक्षेपी पढ़ते जो विधि है वो पढ़ते हैं स्याही धब्बा परीक्षण। स्याही धब्बा परीक्षण, इंक ब्लॉक टेस्ट, ये किसने दी थी? हरमन रोसो ने। ये स्विस मनोवैज्ञानिक थे। तो किसने दी थी दोस्तों? हरमन रोसो ने। ठीक है, और कब दी थी? 1921 में। दोस्तों डेट भी आपको इसकी ध्यान रखनी है। इसको शॉर्ट नेम RIBT या IBT भी है। ठीक है, और इस विधि के अंदर क्या करते हैं, प्रस्तुत परीक्षण में स्याही धब्बा के 10 कार्ड होते हैं। कितने कार्ड होते हैं दोस्तों इस विधि में, स्याही धब्बा परीक्षण में? 10 कार्ड, जिनमें से 5 कार्ड तो काले और सफ़ेद, 2 कार्ड काले और लाल और तीन कार्ड तीन कार्ड कई रंग के होते हैं। तो ये आपको कोई ध्यान नहीं रखना, रंग ध्यान नहीं रखना यहाँ पर, बस ये ध्यान रखना है इसमें प्रयुक्त कार्डों की संख्या कितनी होती है, 10। नेक्स्ट पॉइंट है, परीक्षार्थी को कार्ड दिखाकर उसमें दिखाई देने वाली आकृति के विषय में पूछा जाता है। यानी इस विधि में क्या होता है, एक कार्ड दिखाया जाता है, उसमें जो आकृति छपी हुई होती है उसके बारे में पूछा जाता है और फिर अध्ययन किया जाता है। प्रतिक्रियाओं को स्थिति, विषय वस्तु और मौलिकता एवं निर्धारक तत्व के आधार पर विश्लेषित करके व्यक्तित्व का निर्धारित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ यही थी कि स्याही धब्बा परीक्षण हरमन रोसो ने दिया था, 1921 में दिया था। इसे RIBT कहते हैं और इसमें 10 कार्ड प्रयुक्त किए जाते हैं। ठीक है, और इसमें कार्ड दिखाकर व्यक्तित्व का परीक्षण किया जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट जो आता है ये महत्वपूर्ण और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से आपका है, तो आपको इसको विशेष तौर से ध्यान रखना है। प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, थेमेटिक अप्रिसिएशन टेस्ट TAT। कौन सा दोस्त? TAT, प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण। तो ये किसने दिया था? मार्गन एंड मूरे ने। किसने दिया था? मार्गन एंड मूरे। इसको ऐसे याद रख सक, रख सक, रख लेना आप कि टीटी मारे, जब आप रेल में पकड़े जाते हो, अगर आपके पास टिकट नहीं है तो टीटी आपको मारेगा, तो टीटी मार मारे, तो टीटी यानी TAT जो परीक्षण था वो किसने दिया? मारे यानी मार्गन एंड मूरे ने। ठीक है दोस्तों, इसका जो दूसरा नाम है वो भी आपको ध्यान रखना है कि इसको और किस नाम से बुलाते हैं, विषय अंतर्बोध परीक्षण।
भी इसको कहते हैं। और एक को नाम है कथा प्रसंग विधि भी कहते हैं इसको, कथा प्रसंग विधि। ठीक है दोस्तों, तो ये सारी चीज़ें आपको एक जगह इस वीडियो में मिल रही है, आप अलग-अलग गाइड से आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, और ये परीक्षण कब दिया गया था? सन 1935 में इस परीक्षण का प्रतिपादन किया गया था। इस परीक्षण में कुल 30 कार्ड प्रयुक्त होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों। इस परीक्षण में कितने कार्ड प्रयुक्त होते हैं? 30। और ध्यान रखने वाली बात है कि इस परीक्षण में 10 पुरुषों हेतु, 10 महिलाओं हेतु और 10 कार्ड दोनों के लिए प्रयुक्त होते हैं, यानी कि एक बार में 20 कार्ड प्रयुक्त किए जाते हैं। टोटल कार्डों की संख्या तो होती है 30 और एक बार में परीक्षण हेतु कितने प्रयुक्त किए जाते हैं? 20 कार्ड। एक कार्ड प्रतिक्रिया हेतु रिक्त होता है, यानी इन 30 के अलावा होता है वो, लेकिन आपको 30 ही ध्यान रखना है। वैसे 30 प्लस 1 होता है, जो, जो ये एक कार्ड होता है ना, ये उसमें लिखने के लिए होता है, तो ये काउंट नहीं किया जाता। व्यक्ति को कार्ड दिखाकर कहानी लिखने को कहा जाता है। ठीक है, कार्ड दिखाते हैं और फिर बोलते हैं कि आप इस पर कहानी लिखो। कार्ड पे कोई भी आकृति बनी होती है, कहानी के आधार पर व्यक्तित्व का मूल्यांकन करते हैं। 14 वर्ष से अधिक बालकों हेतु उपयोगी होता है। जो ये परीक्षण है आपका टी ए टी है, 14 वर्ष से अधिक बालकों हेतु उपयोगी होता है। 30 कार्ड प्रयोग किए जाते हैं और इसके प्रतिपादक कौन है? मॉर्गन एंड मूरे, 1935 में दिया था। इसे विषय अंतर्बोध परीक्षण भी कहते हैं या कथा प्रसंग विधि भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ये इसका रिवीजन हो गया। अपन नेक्स्ट बात करते हैं, ये भी महत्वपूर्ण है दोस्तों, ध्यान रखना आपको। बाल अंतर्बोध परीक्षण, आप यहाँ संबोधन के स्थान पे अंतर्बोध लिख समझना ना, तो बाल अंतर्बोध परीक्षण, चिल्ड्रन अप्रिसिएशन टेस्ट CAT, इसका प्रतिपादक, प्रतिपादक कौन है? तो इसका प्रतिपादक है केट, केट या बेलॉक। तो केट जो CAT, इसको अपन शॉर्ट में केट बोल सकते हैं। तो इसके प्रतिपादक कौन है? Leopold Bellak and Sorensen Bellak. Bellak या बेलॉक, आप जो भी वर्ड यूज करना चाहो, तो लियोपोल्ड बेलक और सोरेंस बेल, बेलक, ये किसके प्रतिपादक हैं? बाल अंतर्बोध परीक्षण के। ये परीक्षण कब दिया गया था? 1948 में ये परीक्षण दिया गया था और ये 3 से 10 वर्ष के बालकों के लिए उपयोगी है। दोस्तों विशेष तौर से ध्यान रखना है आपको, ये बालकों के लिए उपयोगी है, यानी बालक कौन से? जो 3 से 10 वर्ष तक की उम्र के होते हैं। इसका विकास अर्नेस्ट क्रिस ने किया था। जो बाल अंतर्बोध परीक्षण है उसका विकास अर्नेस्ट क्रिस ने किया था, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसका तो प्रतिपादक जो है वो इंपॉर्टेंट है, लियोपोल्ड बेलक और सोरेंस बेलक। ठीक है, इस परीक्षण में कुल दस कार्ड होते हैं, इसमें भी दस कार्ड होते हैं। सभी कार्ड पशु संबंधित होते हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में आ गया है कि किस परीक्षण में कार्डों पर पशुओं के चित्र होते हैं, तो वो बाल अंतर्बोध परीक्षण में। उल्टा भी पूछ सकता है कि बाल अंतर्बोध परीक्षण में कार्डों पर किसके चित्र होते हैं, मनुष्यों के, पशुओं के, फूल पत्तियों के या जंगल पेड़ पौधों के। तो आपको ध्यान रखना है पशुओं के चित्र होते हैं। महत्वपूर्ण मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। एक कार्ड प्रतिक्रिया हेतु रिक्त होता है। बालकों को कार्ड दिखाकर कहानी लिखने को कहा जाता है। कहानी का नायक, प्रसंग और अंत के आधार पर व्यक्तित्व निर्धारण किया जाता है। उसके बाद में जो चौथा प्रकार है, ये विशेष तौर से ये ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। इसका नाम है वाक्य पूर्ति परीक्षण। वाक्य पूर्ति परीक्षण पाइनर व टेंडलर ने यह परीक्षण दिया था और इसे कहानी पूर्ति परीक्षण भी कहते हैं, सेंटेंस कॉम्प्लीमेंट टेस्ट। और ये कब दिया गया था? 1930 में। इस परीक्षण का प्रतिपादन किया गया था। भारत में इसका विकास केंद्रीय शैक्षिक और व्यावसायिक संस्थान, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इस परीक्षण में अधूरे वाक्य की एक लंबी सूची होती है, तो आपको ध्यान रखना है कि किस परीक्षण में अधूरे वाक्य के द्वारा व्यक्तित्व परीक्षण किया जाता है, तो वाक्य पूर्ति परीक्षण या कहानी पूर्ति परीक्षण। तो ये तो नाम से स्पष्ट है। परीक्षार्थी को बिना सोचे समझे एक दो शब्दों में वाक्य को पूर्ण करने होते हैं। प्रतिक्रिया के आधार पर संवेगों, इच्छाओं, अभिव्यक्तियों को जानकर व्यक्तित्व का निर्धारण किया जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट अपन बात करते हैं पांचवें इसका परीक्षण है। उसके बाद में शब्द साहचर्य परीक्षण। शब्द साहचर्य परीक्षण किसने दिया था? गोल्टन इसके प्रतिपादक है, प्रवर्तक हैं। सन अठारह सौ उन्यासी में इस परीक्षण का प्रतिपादन किया। सन इसकी इंपॉर्टेंट नहीं है, सन तो ऊपर वाले चारों के इंपॉर्टेंट है, वो ध्यान रखने आपको। इस परीक्षण में कुछ चुने हुए शब्द होते हैं, शब्दों के आधार पर प्रतिक्रिया करवाई जाती है। उसके बाद में दोस्तों अब दो आपके और बच गए हैं, दो तीन वो इंपॉर्टेंट से, वो फटाफट कर लेते हैं अपन। नैदानिक मनोविज्ञान में इसका अधिक उपयोग किया जाता है। फिर नेक्स्ट आपका सिद्धांत परीक्षण आता है चित्र नैराश्य परीक्षण। चित्र नैराश्य परीक्षण के प्रवर्तक कौन है? रोजेन विंग। और प्रस्तुत परीक्षण में चौबीस चित्र शामिल होते हैं। प्रत्येक चित्र में किसी नैराश्य स्थिति का चित्र होता है। भारतीय अनुकूलन बच्चों और वयस्कों की कुंठा ज्ञात करने हेतु उदय पारिक ने, मतलब इसका जो भारतीय अनुकूलन है चित्र नैराश्य का, वो उदय पारिक ने किया था। नेक्स्ट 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 जो आपका है खेल व नाटक विधि। दोस्तों खेल विधि किसने दी थी? खेल विधि दी थी फ्रोबेल ने। किसने? फ्रोबेल ने। लेकिन यहाँ व्यक्तित्व के अंदर खेल और नाटक विधि किसने है? J L Moreno. J L Moreno. इस विधि में व्यक्ति खेलों और नाटकों के माध्यम से ही
अपनी भावनाओं की स्वतंत्र अभिव्यक्ति करता है।
नेक्स्ट बात करते हैं मनोविश्लेषणात्मक विधियाँ, ये अप्रक्षेपी प्रकार में शामिल होती है। ठीक है दोस्तों, जो मनोविश्लेषण है ये अप्रक्षेपी है, लेकिन इसको आप प्रक्षेपी और अप्रक्षेपी दोनों में शामिल करते हैं, लेकिन विशेष रूप से ये अप्रक्षेपी प्रकार में मानी जाती है। इसका प्रवर्तक कौन है मनोविश्लेषणवादी विधियों के? सिगमंड फ्रायड, जो अपन ने पहले भी देखा था। सिगमंड फ्रायड ने चेतन, अचेतन व चेतन दोनों मन के अध्ययन हेतु मनोविश्लेषणात्मक विधि का प्रतिपादन किया और इसके आधार पर मनोविश्लेषणवादी विधि के आधार पर दो सिद्धांत दिए थे, एक तो स्वप्न विश्लेषण विधि और दूसरी मुक्त शब्द साहचर्य प्रशिक्षण। सबसे पहले बात करते हैं शब्द विश्लेषण विधि। संप्रदाय के अनुसार स्वप्न में व्यक्ति अपने अचेतन मन की इच्छाओं की पूर्ति करता है, जो कि चेतन स्तर पर आने के लिए सदैव प्रयत्नशील रहती है। अतः फ्रायड ने स्वप्नों की सहायता से व्यक्तित्व मूल्यांकन का प्रयास किया। तो सपनों के आधार पर स्वप्न विश्लेषण विधि में अध्ययन किया जाता है, फ्रायड ने इसका मूल्यांकन किया। नेक्स्ट अपन बात करते हैं मुक्त शब्द साहचर्य परीक्षण। ये इसका निर्माण किसने किया था? इसका निर्माण भी डाल्टन ने किया था। ठीक है दोस्तों, <clears throat> इसको स्वतंत्र शब्द साहचर्य परीक्षण भी कह सकते हैं, मुक्त शब्द साहचर्य परीक्षण भी कह सकते हैं। शब्दों की सहायता से व्यक्तित्व का मूल्यांकन करना स्वतंत्र शब्द साहचर्य विधि कहलाता है। इसका प्रयोग मनोचिकित्सा में किया जाता है, यानी इन दोनों ही विधियों का प्रयोग मनोचिकित्सा में किया जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट अपन बात करते हैं व्यक्तित्व का निर्धारक। व्यक्तित्व के निर्धारक वह कारक होते हैं जिनके द्वारा व्यक्तित्व का विकास तथा निर्धारण होता है। इन कारकों में तीन भागों में बांटे गए हैं। जो व्यक्तित्व निर्धारण करने वाले जो कारक हैं वो कौन-कौन से दोस्त, दोस्तों देख सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं जैविक या आनुवांशिक कारक, यानी व्यक्तित्व का निर्धारण करने में जैविक और आनुवांशिक कारक महत्वपूर्ण होते हैं जो जन्म के समय से ही व्यक्ति में उपस्थित होते हैं। पहला कारक है शारीरिक संरचना और स्वस्थ स्वास्थ्य, ये भी व्यक्तित्व का निर्धारण करता है। अंतःस्रावी ग्रंथियां व्यक्तित्व का निर्धारण करती है। पीयूष ग्रंथि, एड्रेनल ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, टेस्टोस्टेरोन और एंड्रोजन हार्मोन और स्नायु मंडल, ये सभी व्यक्तित्व के निर्धारण में सहायक होते हैं। क्योंकि दोस्तों इनसे हार्मोन स्रावित होते हैं और उनके आधार पर व्यक्ति का व्यवहार परिवर्तन होता है और उसी के आधार पर व्यवहार का मापन व्यक्तित्व में किया जाता है। तो पहला कारक है जैविक और आनुवांशिक कारक व्यक्तित्व निर्धारण में महत्वपूर्ण होते हैं। दूसरा जो कारक है वो पर्यावरणीय कारक भी व्यक्तित्व निर्धारण में सहायक होता है। पर्यावरणीय कारकों में समाज एवं परिवार, आर्थिक कारक व सांस्कृतिक कारक सम्मिलित होते हैं। परिवार व समाज
विद्यालय वातावरण, पास पड़ोस, धार्मिक संस्थाएं और सामाजिक संस्थाएं, ये सभी व्यक्तित्व निर्धारण में सहायक होती है। नेक्स्ट है सांस्कृतिक कारक, यानी व्यक्ति के जो संस्कार है, आचार विचार है, वेशभूषा है यानी पहनावा, वर्ण व धर्म, प्रांतीय व्यवस्था, जातिगत विभिन्नता और भौगोलिक कारक और सांस्कृतिक परिवेश, ये भी उसके व्यक्तित्व निर्धारण में सहायक होते हैं। अब दोस्तों इसका लास्ट टॉपिक है टॉपिक है व्यक्तित्व की संरचना, यानी कि अलग-अलग आधार पर व्यक्तित्व को बांटा गया है। तो व्यक्तित्व को उनकी संरचना के आधार पर मनोविज्ञान ने विभिन्न प्रकार में कुछ निश्चित वर्गों में विभक्त किया है। तो आपको वो सभी ध्यान रखने हैं, फटाफट देख लेते हैं, बस पाँच मिनट में पूरा हो जाएगा टॉपिक। देखो, स्वभाव के आधार पर किसने दिया था व्यक्तित्व का प्रकार? हिप्पोक्रेटस ने, स्वभाव के आधार पर। और उन्होंने क्या कौन कौन से प्रकार बताए थे? कफ प्रवृत्ति वाले, काले पित्त वाले और पीले पित्त वाले। कफ प्रवृत्ति वाले कौन से होते हैं? जिनमें रुधिर की मात्रा अधिक, कर्मठ होते हैं, असहिष्णु होते हैं, शीघ्रगामी होते हैं और आशावादी होते हैं। ऐसे तो कौन से होते हैं? कफ प्रवृत्ति वाले। काले पित्त वाले कौन से होते हैं? जिनमें संवेगात्मक और शारीरिक रूप से जो कमजोर होते हैं वो काले पित्त वाले होते हैं, जो संवेगात्मक और शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं। पीले पित्त वाले कौन से होते हैं? जो संवेगात्मक रूप से तो सशक्त होते हैं परंतु शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं, वो पीले पित्त वाले होते हैं। ठीक है, तो अब उसके बाद में चौथा जो इसने प्रकार बताया था वो अधिक रुधिर वाले, यानी शारीरिक रूप से सबल और संवेगात्मक रूप से स्थिर होते हैं, वो अधिक रुधिर वाले होते हैं। तो स्वभाव के आधार पर हिप्पोक्रेटस ने चार प्रकार बताए थे। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं शारीरिक बनावट के आधार पर। दोस्तों शारीरिक बनावट के आधार पर क्रेचमैन ने वर्गीकरण दिया था। ठीक है, और क्रेचमैन ने जो वर्गीकरण दिया था वो कितने प्रकार का दिया था? तीन पर, तीन प्रकार का वर्गीकरण दिया था। ठीक है, क्रेचमैन ने शारीरिक बनावट के आधार पर कौन कौन सा दिया था? स्थूलकाय, पृष्ठकाय और कृशकाय। स्थूलकाय इसको अपन गोलाकाय भी कह गोलाकार भी कह सकते हैं, आयताकार, पृष्ठकाय को आयताकार कह सकते हैं, कृशकाय को लंबकाय कह सकते हैं। ठीक है, लंबकाय, आयताकाय। ठीक है, तो स्थूलकाय इसको पिकनिक बोलते हैं, जो मतलब कि मिलनसार होते हैं, छोटा कद होता है, मोटे होते हैं, सामाजिक विनोद प्रिय होते हैं, बहिर्मुखी होते हैं और लोकप्रिय होते हैं। वो कौन से होते हैं? स्थूलकाय या पिकनिक। फिर आते हैं पृष्ठकाय यानी एथलेटिक, यानी खिलाड़ी प्रवृत्ति वाले, सशक्त, बलवान और संतुलित और दृढ़ निश्चय और आशावादी और समायोजित जो व्यक्ति होते हैं वो पृष्ठकाय में आते हैं। यानी आशावादी और समायोजित जो व्यक्ति होते हैं, दृढ़ निश्चय वाले होते हैं और बलवान या सशक्त होते हैं, वो सभी पृष्ठकाय में आते हैं एथलेटिक में। उसके बाद में बात करते हैं कृशकाय, दोस्तों इस क्रेचमैन ने चार प्रकार के वर्गीकरण दिया था, स्थूलकाय, पृष्ठकाय, कृशकाय और मिश्रित काय। तो कृशकाय में कौन से आते हैं? कृशकाय में निर्बल शरीर, लंबे दुबले पतले, शर्मीले, एकांत प्रिय और निराशावादी सामाजिक रूप से असमायोजित व्यक्ति, जो सामाजिक रूप से असमायोजित होते हैं वो कृशकाय में आते हैं, लेप्टो, ठीक है। इसमें नेक्स्ट आते हैं मिश्रित काय, उपयुक्त तीनों का जो मिश्रण होता है वो मिश्रित काय में शामिल होता है। नेक्स्ट जो प्रकार दिया था शारीरिक बनावट के आधार पे, शेल्डन ने भी दोस्तों देखो क्रेचमैन ने भी शारीरिक बनावट के आधार पे दिया था, शेल्डन ने भी शारीरिक बनावट के आधार पे दिया। उसने जो वर्गीकरण दिया था उसमें काय लगा हुआ था लास्ट में और इसमें कार लगा हुआ है, ठीक है। तो शेल्डन का जो वर्गीकरण है वो कौन कौन से हैं, इसने तीन प्रकार का वर्गीकरण दिया है, ध्यान देना। एक तो गोलाकार, एक आयताकार, एक लंबाकार। गोलाकार यानी एंडोमॉर्फिक, ये इंग्लिश वाले वर्ड्स भी दोस्तों इसका आपको ध्यान रखना है, केवल इसी का इंग्लिश वाला वर्ड ध्यान रखना है। एंडोमॉर्फिक यानी शक्ति, एक बार आया हुआ है इंग्लिश में इसलिए बता रहा हूँ। शक्तिहीन, मोटे, कोमल शरीर और आराम तबल, सामाजिक और स्नेहशील जो व्यक्ति होते हैं वो गोलाकार होते हैं। आयताकार यानी मेसोमॉर्फिक, शरीर शारीरिक रूप से संतुलित, अच्छा स्वास्थ्य और साहसी और निडर और फुर्तीले और आशावादी और कर्मठ जो व्यक्ति होते हैं वो आयताकार होते हैं। लंबाकार, लंबाकार में एंडोमॉर्फिक, एक्टोमॉर्फिक बोलते हैं इसको, और कमज़ोर व शक्तिहीन, लंबे, दुबले पतले, निराशावादी, असामाजिक और या असमायोजित भी अपन बोल सकते हैं, एकांत प्रिय और चिड़चिड़ा स्वभाव जिनका होता है वो लंबाकार होते हैं। उसके बाद में मनोवैज्ञानिक आधार पर युंग ने वर्गीकरण दिया था, तीन प्रकार, आ, तीन प्रकार का वर्गीकरण दिया था युंग ने। कौन कौन सा दिया था? अंतर्मुखी, बहिर्मुखी और उभयमुखी। अंतर्मुखी व्यक्ति कौन से होते हैं? इस व्यक्तित्व के लक्षण, स्वभाव, आदतें, अभिवृत्तियां बाहरी रूप से प्रकट नहीं होते। ऐसे व्यक्ति एकांत में विश्वास रखते हैं, सामाजिक कार्यों में कम रुचि लेते हैं, संकोची, शर्मीले और कल्पनाशील, आदर्शवादी, दार्शनिक, विचारक और लेखक होते हैं जो अंतर्मुखी होते हैं। तो लेखक जो होते हैं वो अंतर्मुखी होते हैं, आपको ध्यान रखना है। बहिर्मुखी व्यक्ति कौन से होते हैं? अत्यधिक सामाजिक विचारों और भावनाओं को स्पष्ट रूप से अभिव्यक्त करते हैं। सामाजिक, जैसे सामाजिक व्यक्ति, राजनीतिक व्यक्ति या व्यवहारिक व्यक्ति, शिक्षक जो होता है उसमें बहिर्मुखी व्यक्तित्व पाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। फिर आता है उभयमुखी, जिनमें दोनों प्रकार का मिश्रण पाया जाता है। मूल्य और समाजशास्त्र के आधार पर स्प्रेंगर ने जो वर्गीकरण दिया था वो छह प्रकार से दिया था, यानी कि आप मूल्य या समाजशास्त्र भी बोल सकते हो या सामाजिकता के आधार पर वर्गीकरण किसने दिया था? स्प्रेंगर ने दिया था, स्प्रेंगर। और छह प्रकार का वर्गीकरण दिया था। पहला तो सैद्धांतिक, सैद्धांतिक में जो सत्य की खोज हेतु तत्पर होते हैं, बुद्धिजीवी होते हैं, प्राय मनोवैज्ञानिक और दार्शनिक। दूसरा आर्थिक, जो धन संबंधी विचार रखते हैं, भौतिक सुख की इच्छा रखते हैं। तीसरा सामाजिक, जो संबंध और प्यार में महत्व, प्यार को महत्व देते हैं, दयालु, त्यागी और परोपकारी व्यक्ति इसमें शामिल होते हैं। और नेक्स्ट अपन बात करते हैं राजनीतिक, जो राजनीतिक कार्यों के साथ व्यक्तिगत संबंधों की रुचि होती है। और पांचवा अपन बात करते हैं धार्मिक, जो धार्मिक मान्यताओं के अनुरूप कार्य करते हैं। और छठवां सौंदर्य अनुभव, यह ललित कलाओं, संगीत, चित्रकलाओं में जिनकी इंटरेस्ट होता है वो सौंदर्य अनुभव होते हैं। अब नेक्स्ट बात करते हैं इसमें विचार शक्ति के आधार पर भी दोस्तों थार्नडाइक ने वर्गीकरण दिया था तीन प्रकार का, प्रत्यक्ष विचारक, स्थूल विचारक और सूक्ष्म विचारक। प्रत्यक्ष विचारक कौन सा होता है? घटनाओं का प्रत्यक्ष रूप से अवलोकन करते हैं, उसे प्रत्यक्ष विचारक कहते हैं। स्थूल विचारक वो होते हैं जो लाभ हानि का दृष्टिकोण रख दृष्टिकोण रखते हैं और उसके आधार पर विचार करते हैं लाभ हानि का। फिर आता है सूक्ष्म विचारक, यानी जो तार्किक तार्किकता के आधार पर जो चिंतन करते हैं वो सूक्ष्म विचारक होते हैं। तो थार्नडाइक ने विचार शक्ति के आधार पर तीन वर्गीकरण दिया था, प्रत्यक्ष, स्थूल और सूक्ष्म। अब आता है भारतीय दृष्टिकोण के आधार पर। तो भारतीय दृष्टिकोण या भारतीय दर्शन के आधार पर जो वर्गीकरण है वो तीन प्रकार से हैं, सत्व, रजो और तमो। तो सत्व गुणी कौन से होते हैं? सत्वगुणी व्यक्ति का व्यक्तित्व प्रकाशमान, नैतिक मूल्यों में से युक्त, उच्च आदर्श युक्त सद्गुणी होता है। ऐसे व्यक्तियों में एकाग्रता एवं आध्यात्मिकता की प्रवृत्ति पाई जाती है। रजोगुणी कौन से होते हैं? जिनमें रजोगुणी व्यक्तित्व चंचलता से युक्त होते हैं। इसमें कुछ गुण और कुछ अवगुण होते हैं। किनमें? रजो वाले जो होते हैं उनमें कुछ गुण होते हैं और कुछ अवगुण भी पाए जाते हैं। सत्व वाले में नहीं पाए जाते, सभी में गुण पाए जाते हैं सत्व वाले में। तमो वाले कौन से होते हैं? ऐसे व्यक्तित्व वाला काम भावना से युक्त, आलस्य से युक्त, क्रोध युक्त और नकारात्मक दृष्टिकोण वाला होता है। और अब इसका जो लास्ट टाइप बचा है आयुर्वेद के आधार पे। आयुर्वेद के आधार पे कौन सा प्रकार है? एक तो वायुज यानी वात तत्व है, और जो दूसरा प्रकार है वो है कफ यानी कफ प्रधान, और तीसरा है पित्त प्रधान। ठीक है दोस्तों, अब इस वर्गीकरण के आधार पर जो व्यक्तित्व की विशेषताएं हैं वो क्या-क्या है? आत्मचेतना, सामाजिकता, समायोजन शक्ति। ये जो अच्छे व्यक्तित्व के जो गुण हैं वह व्यक्ति में आत्मचेतना होनी चाहिए, व्यक्ति सामाजिक होना चाहिए, व्यक्ति में समायोजन की शक्ति होती है, शारीरिक संरचना, दृष्टि इच्छा शक्ति, दृढ़ इच्छा शक्ति उसमें होती है। उत्तम मानसिक स्वास्थ्य होता है, मनोदैहिक शक्तियों का उसमें योग होता है, गत्यात्मकता हो रहती है और विकास युक्त होता है और संवेगात्मकता उसमें पाई जाती है, संवेगात्मक रूप से स्थिर होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका व्यक्तित्व का पूरा टॉपिक था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ में आपको कोई भी शंका या कुछ भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें।